दोस्तों, आज इकोनॉमिक्स ऑनर्स के आखिरी सत्र पे बात करेंगे, यानी सेमेस्टर संख्या सिक्स, छठे सेमेस्टर पे आज बात करने हम लोग आए। जैसा कि पीछे मैं बता चुका हूँ कि इकोनॉमिक्स ऑनर्स IGNOU का एक बेहतरीन कोर्स है और ये तीन वर्ष और छः सेमेस्टर में विभाजित है। सेमेस्टर का अर्थ मैं बार बार बोल रहा हूँ कि आप कंफ्यूज ना करें। अभी IGNOU में वार्षिक परीक्षा ही होगी फिलहाल, जब तक कोई आगे सूचना नहीं आती है। तो ये तृतीय वर्ष यानी आखिरी वर्ष ऑनर्स यानी प्रतिष्ठा, अर्थ इकोनॉमी अर्थशास्त्र प्रतिष्ठा के छठे सेमेस्टर के IGNOU के कोर्स के बारे में बात करेंगे। फिर यहाँ IGNOU के कोर्स को हम लोग पूर्व चर्चित, पूर्व ज्ञात पाँच मुख्य शीर्षकों के अंतर्गत देखते हैं, यानी पहला कोर कोर्स, दूसरा डिसिप्लिन स्पेसिफिक, तीसरा एबिलिटी इन्हेंसमेंट, चौथा स्किल इन्हेंसमेंट और पांचवा जेनरिक इलेक्टिव। जैसा कि पीछे बता चुका हूं कि कोर उस विषय से सीधा सीधा संबद्ध होता है, जबकि डिसिप्लिन स्पेसिफिक का भी कहीं ना कहीं संबंध विषय से ही होता है। लेकिन एबिलिटी इन्हेंसमेंट आपके अंदर अतिरिक्त क्षमता का अभिवर्धन करता है। वह क्षमता पहले सेमेस्टर में आपने देखा है कि पर्यावरणीय अध्ययन था, दूसरे सेमेस्टर में आपने देखा है कि भाषा संबंधी ज्ञान था। उसके बाद एबिलिटी इन्हेंसमेंट का रोल खत्म हो जाता है। तीसरे हिस्से में स्किल इन्हेंसमेंट आता है। स्किल इन्हेंसमेंट कौशल संवर्धन, जिसमें बहुत सारे विषयों में से कुछ चुनने होते हैं। वो आपको तय करना है कि आपकी ग्रेजुएशन की बात की यात्रा किस दिशा को जा रही है, क्या आपने अपने लिए लक्ष्य निर्धारित किया है, यानी जीविकोपार्जन के लिए आप क्या करना चाहते हैं। आप खुद का कुछ करना चाहते हैं, खुद का उद्यमशीलता विकसित करना चाहते हैं, किसी निजी क्षेत्र में नौकरी करना चाहते हैं, आगे की पढ़ाई करना चाहते हैं, या प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी करना चाहते हैं, प्रतियोगिता परीक्षाओं में किस स्तर की तैयारी करना चाहते हैं, सिविल सर्विस की तैयारी करना चाहते हैं, पीसीएस की तैयारी करना चाहते हैं, या एसएससी, बैंक, रेलवे एटसेट्रा जो भी गवर्नमेंट सेक्टर की परीक्षाएँ हैं उसकी तैयारी करना चाहते हैं, उस हिसाब से आपको स्किल इन्हेंसमेंट को चुनना चाहिए और जेनरिक इलेक्टिव को भी। तो कोर कोर्स के अंतर्गत IGNOU ने यहाँ पे भी दो सब्जेक्ट को रखा है। क्या है? पहला है इंडियन इकोनॉमिक्स टू, भारतीय अर्थशास्त्र भाग दो, पहला सब्जेक्ट। दूसरा है B E C C एक सौ चौदह डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स पार्ट टू। यानी ये अभी तक आपने कोर कोर्स में बारह सब्जेक्ट का अध्ययन कर लिया, चौदह में से कुल चौदह सब्जेक्ट करने हैं। दो सब्जेक्ट शेष थे, वो है इंडियन इकोनॉमिक्स टू, भारतीय अर्थशास्त्र भाग दो, और डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स, विकासवादी अर्थशास्त्र, जो बिल्कुल अर्थशास्त्र का एक नया नज़रिया है जिसमें बहुत सारी चीज़ों को मिला के अर्थशास्त्र के अंतर्गत रखा गया। तो हमने देख लिया कि इंडियन इकोनॉमिक्स और भाग दो और डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स दो कोर्स सब सब्जेक्ट के अंतर्गत, कोर कोर्स के अंतर्गत दो सब्जेक्ट का हम चयन करेंगे। अब हम आते हैं कोर के बाद, अब हम चर्चा करेंगे डिसिप्लिन स्पेसिफिक कोर्स की। डिसिप्लिन स्पेसिफिक कोर्स में पीछे भी मैंने कहा था कि ये सब्जेक्ट से ही जुड़ा हुआ, जुड़ी हुई बात है, और इसके अंतर्गत हम देख रहे हैं अप्लाइड इकोनॉमिक्स, यानी दो सब्जेक्ट है, इसमें से एक छः क्रेडिट का पढ़ना है। एक कोर कोर्स में दोनों पढ़ने थे, इसमें से दो में से एक, और दूसरा फिनेंशियल इकोनॉमिक्स, यानी अप्लाइड इकोनॉमिक्स और फिनेंशियल इकोनॉमिक्स दोनों बेहतरीन कोर्स है। आपको जिसमें रुचि है उसे ले लें, और ये छः क्रेडिट का है, यहाँ पे आपको ऑप्शनल मिलता है। कोर कोर्स में ऐसे ऑप्शनल की कोई गुंजाइश नहीं है। अब इसके बाद हम बात करेंगे एबिलिटी इन्हेंसमेंट कोर्स की, जिसके अंतर्गत कुछ भी नहीं पढ़ना है। एबिलिटी इन्हेंसमेंट के अंतर्गत हमें कुछ भी नहीं पढ़ना है, दो सेमेस्टर के बाद इसकी कहानी ख़त्म हो जाती है। अब तीसरा आता है स्किल इन्हेंसमेंट कोर्स, जिसके अंतर्गत भी हमें कुछ भी नहीं पढ़ना है। सेकेंड, थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर में हमने स्किल इन्हेंसमेंट के अंतर्गत ढेर सारे सब्जेक्ट को देख लिया था। लास्ट में आता है जेनरिक इलेक्टिव, यानी जेनरिक इलेक्टिव के अंतर्गत भी हमें कुछ नहीं पढ़ना है, और इस तरह से ऑनर्स का कोर्स समाप्त होता है कि लास्ट सेमेस्टर के अंतर्गत। फिर से मैं एक बार इस चीज़ों को दोहरा दूं कि कोर कोर्स के अंतर्गत दो सब्जेक्ट पढ़ने हैं और उसके बाद हमें डिसिप्लिन स्पेसिफिक कोर्स के दो सब्जेक्ट हैं और उस, इस दोनों सब्जेक्ट के बाद इस सेमेस्टर की कहानी ख़त्म होती है। इस तरह से इकोनॉमिक्स ऑनर्स ख़त्म होता है। जय हिंद। एक बात कहना चाहूँगा, अगर ये वीडियो आपको, आपके लिए उपयोगी है, सूचना दे रही है, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं, अधिक से अधिक लोगों के बीच शेयर करें ताकि विषय के चयन में या किसी भी ढंग की जानकारी IGNOU से संबंधित लेना चाहते हैं तो उन्हें सहयोग मिलेगा। हमारे बहुत सारे वीडियो IGNOU के ऊपर प्राइमरी जानकारी का है। चूँकि फिर मैं दोहराना चाहूँगा कि कोरोना महामारी के चलते बहुत चीज़ें शिक्षा में अस्त व्यस्त हो गई, तो ये इसको मैं अपना सामाजिक धर्म मानता हूँ, नैतिक कर्तव्य समझता हूँ, इसलिए हम लोग इसके ऊपर अधिक से अधिक जानकारी दे रहे हैं कि कहीं ना कहीं किसी को किसी भी स्तर पे ये जानकारी हमारे काम आ जाए।
Contact email straightforwardclasses at gmail dot com. Phone number nine zero one three zero double one seven four nine. WhatsApp double eight double zero seven four double zero nine four.